नितीज दी बिहार के मुख्यमंत्री हैं। लालू जी और उनके समर्थकों का ऐसा मानना है कि पहले 15 साल जिस समय उनका राज रहा है। उस समय समाजिक नयाय की बात हुई जो समाज में आर्थिक या समाजिक रूप से पिछड़े लोग थे उनको उनकी सरकार ने आवाज दिया। उसके बाद के 15 साल 2004 के बाद से जब नितीज दी मुख्यमंत्री हैं। उनके और उनके समर्थकों का ऐसा मानना है कि उन्होंने आर्थिक विकास और दूसरे समाजिक पहलों पर ध्यान दिया है और विकास किया है। दोनों ही बातों में कुछ सचाई तो जरूर है अगर आप इसको अब्जेक्टिवली देखेंगे तो जो लालू जी के रिजीम में हुआ या अभी जो नितीज जी के रिजीम में हो रहा है उसमें कुछ सचाई जरूर है और जो वो दावा कर रहे है लेकिन जितना उनके दावों में सचाई है उतना इस बात में भी सचाई है कि बिहार आज तीस वरस के लालू जी और नितीज जी के राज के बाद देश का सबसे पिछड़ा और देश का सबसे गरीब राज्य है इस सचाई को कोई जुठला नहीं सकता है विकास के ज्यादातर मानकों पर बिहार आज भी देश के सभी राज्यों में सबसे निचले पायदान पर है इसलिए अगर आगे के 10-15 बरस के राज्ते को आप देखेंगे तो ये तो तय है कि जिस राज्ते से आप आये हैं पिछले 10-15 सालों में वो राज्ता आपको वहाँ पर नहीं पहुँचा सकता है आने वाले 10-15 बरस और अगर उन वर्सों में बिहार को अगरणी राज्यों की स्रेणी में आना है तो जिस राज्ते पर ये राज्य पिछले 10-15 साल या 20 साल से चल रहा है उन राज्तों पर चल कर हम वहाँ नहीं पहुँच सकते हैं सभाविक है कि उसके लिए एक नई सोच और नए प्रयास की जरूरत है अब ये विवाद और भहस का मुद्दा हो सकता है कि वो नई सोच और नया प्रयास कौन करे और किसके पास है मेरा ऐसा मानना है कि कोई भी व्यक्ति ये दावा नहीं कर सकता है कि ये सोच और प्रयास करने का कि सारी छमता किसी एक व्यक्ति विसेश के पास है मैं ऐसा समझता हूँ कि विहार के लोग जब तक सब मिलकर एक साथ इस नई सोच और नए प्रयास के पीछे अपनी ताकत नहीं लगाएंगे तब तक विहार की दसा और दुर्दसा सही नहीं हो सकती है इसलिए मैं ऐसा मांगता हूँ कि आने वाले दिनों में और आने वाले समय में बिहार के वो लोग जो इस भरती से जुड़े हैं जो यहां के मुद्दों को समझते हैं और जिन में यहां के समस्याओं को सुल्धाने की छमता है और उससे बढ़के आने वाले बरसों में बिहार को बदलने का जिनके पास जजबा है जो बिहार को बदलना चाहते हैं वो सारे लोग और या उन में से जादातर लोगों को एक साथ आकर कोई नई प्रयास करने की जरूरत है इस संदर्व में मेरी जो सोच है और जो मेरी भूमिका है उसके बारे में मैं दो बात आज बताने वाला हूँ जैसा कि आप प्रेस में या अधरवाइस कही जगा मीडिया में स्पेकुलेट किया जा रहा है कि मैं कोई राजनितिक पाटी बनाने वाला हूँ या मैंने कोई राजनितिक मंच बनाया है ऐसी कोई घोस्रा मैं आज नहीं करने वाला हूँ मेरी कोशिस ये है और मेरी भूमिका आने वाले दिनों में ये होगी कि ये जो लोग जो जिनको मैं कह रहा हूँ जो यहां के समाजिक और राजनितिक जीवन से जुड़े हुए हैं और जो यहां की मिट्टी को यहां के मुद्दो को यहां के समस्याओं को समझते हैं उनमें से एक बड़ा तबका उनसे मिलना, उनसे समझना और उनको एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर लाकर खड़ा करना पहली मेरी भूमिका का पहला जो लक्ष है वो ये है मैं मेरे साथियों के साथ पिछले चार पांच महिनों से हम लोगों ने करीब सत्रा साड़े सत्रा हजार ऐसे लोगों को चिन्धित किया है उनसे संपर्क बनाया है आने वाले तीन चार महिनों में मैं व्यक्तिगत रूप से इन में से ज़्यादातर लोगों से मिलने वाला हूँ उनसे बात करने वाला हूँ और जो जन्र सुराज की सोच है गुड गवर्नेंस की जो सोच है और आगे उसको बिहार में उतारने के लिए बिहार में उस चीज को जमीन पर लाने के लिए जो करने की जरूरत है इस संबन्द में उनसे मिलकर उनसे बात करने वाला हूँ गुरू समीर जी नमस्कार, ईश्वर की बनाई इस दुनिया में जहां कुछ लोगों के पास अपार सम्रथी और धन्द आलत है, तो वही कुछ के पास सिर्फ दुख और निराशा, लेकिन इन दुखों के समाधान के लिए ईश्वर ने कुछ देव्य पुर्षों को हमारे वीच भेजा है, जो हर तरह की समस्याओं का 100% समाधान करते हैं, जैसे नौकरी, कारोबार, ग्रिह कलेश, विदेश यात्रा, प्रेम विवाह, बंदिश बाधा, प्रॉपर्टी, रूठे को मनाना और चौकी की शक्तियों के स्पेशलिस्ट, गुरू समीर जी, घर बेठे पाएं समाधान